Hello and welcome back guys, स्वागत है आपका एक अनदर प्रीमियम वीडियो के एपिसोड नंबर सत्रह में। तो आज हम लोग टीम करने वाले ममंथ, और यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा है यहाँ पे टोटल दो से तीन ममंथ है, जिसमें से एक जो है 170 लेवल का था। तो मैं आपको बता दूं कि आज हम लोग ममंथ को टेम करेंगे और साथ ही साथ इसके SADDLE को भी क्राफ्ट करेंगे। आई I mean mean, इसके SADDLE को मैं बताऊंगा क्या क्या मटेरियल लगेगा क्राफ्ट करने के लिए। तो फिलहाल के लिए यहाँ पे मैं नॉकआउट करने के लिए मैं यूज कर रहा हूँ अपना स्कॉर्पियन, और यहाँ पे स्कॉर्पियन मैं इसलिए यूज कर रहा हूँ ताकि हमें डैमेज वगैरह ना हो जब हम लोग इसे नॉकआउट करें तो। हालांकि एक दो बार हमें डैमेज हो सकता है, और अगर आप लोग इसके फ्रंट से नहीं इसको मारेंगे तो फिर आपको बिल्कुल भी डैमेज नहीं होगा। और मैं सेम ओल्ड ट्रिक यूज़ कर रहा हूँ, आई मीन वही जो हमने लगातार कंटिन्यूसली ओल्ड सीरीज़ में यूज़ किया था, आई मीन पिछले एपिसोड में सारी चीज़ें यूज़ किया था। तो यहाँ पे मैं स्कॉर्पियन यूज कर रहा हूँ इसको नॉकआउट करने के लिए। तो जैसा कि आपको दिख रहा होगा इसका अनकॉन्शियस लेवल धीरे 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 अप हो रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगने वाला है, तो हमें थोड़ा थोड़ा वेट कर करके इसको नॉकआउट करने की कोशिश करना है। तो यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा होगा, आप लोग बिल्कुल फ्रंट से ट्राई मत करिएगा, हो सके तो आप लोग बैक से ही ट्राई करिएगा, क्योंकि फ्रंट से ट्राई करने पर हो सकता है एक आध बार ये ऐसे डैमेज दे, बट कभी-कभी ही डैमेज देगा, हर बार आपको ये डैमेज नहीं देगा। आई I mean mean, हो सकता है कभी-कभी ग्लिच भी हो जाता होगा। तो फिलहाल के लिए यहाँ पे आपको जैसा कि दिख रहा होगा, अगर हम लोग नॉर्मली किसी एरोज वगैरह से इसे हिट करते या फिर इसको हम लोग किसी और भी डायनो से आई मीन एक को से टेम करने की कोशिश करते, तो ये हम लोगों को कंटिन्यूसली हिट देता रहता जब तक ये मर नहीं जाता या फिर नॉकआउट नहीं हो जाता। और फिलहाल के लिए आपको जैसा कि दिख रहा होगा, यहाँ पे मैं स्कॉर्पियन यूज कर रहा हूँ, तो इसीलिए हमें थोड़ा सा कम कम हिट हो रहा है, बिल्कुल ही हमारे ऊपर एग्रेसिव नहीं हो रहा है। अदरवाइज़ यहाँ पे जो लेफ्ट साइड में हमारे एक और ममंथ है वो भी हमारे ऊपर अटैक करने लगता। तो यहाँ पे इसका यही फ़ायदा है हमारे स्कॉर्पियंस का कि हम लोग इसको ईजिली से ऐसे टेम कर सकते हैं। और साथ साथ मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग जानना चाहते हैं कि ये ट्रिक कहाँ से कंटिन्यूसली चल रही है तो आपको शुरू से देखना पड़ेगा। आई I mean mean, जो प्रीमियम्स वीडियो की एपिसोड्स हैं आपको पूरे शुरू से देखने पड़ेंगे, फिर उसके बाद आपको समझ में आएगा कि हमारा कहाँ से शुरू है और कहाँ से कैसे कनेक्टेड है। अगर आप लोग नॉर्मल स्कॉर्पियन यूज करेंगे तो आपको बिल्कुल ऐसे नहीं मौका मिलेगा। आई I mean mean, अगर आप लोग बाहर से स्कॉर्पियन को टेम करके ले जाएंगे तो ये आपके ऊपर अटैक करने लगेंगे। और यहाँ पे हमारा ऑलमोस्ट आधे से ज़्यादा डन हो चुका है, और यहाँ पे एक ऑटर आ गया है जो हमें डैमेज दिए जा रहा है, आई मीन हमारे ममंथ को डैमेज दिए जा रहा है। इससे क्या होगा कि इसकी एचपी बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाएगी तो हमारे लिए दिक्कत हो सकती है। तो यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा होगा काफ़ी ज़्यादा एचपी इसकी रिड्यूस हो चुकी है, और साथ ही साथ जो इसका अनकॉन्शियस लेवल है फाइव के के आसपास है, और कुछ ही सेकेंड्स में हमारा डन होने ही वाला है। आई I mean mean, और ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन मिनट लगेंगे, ये हमारा बिल्कुल डन हो जाएगा। और जैसा कि आपको मैं बता दूं, इस समय मैं फ़िलहाल के लिए खेल रहा हूं पी बी ई सर्वर में, जो कि अनऑफिशियल एक सर्वर है, और इसमें संडे को पी वी पी होता है। तो फ़िलहाल के लिए मैं इसी सर्वर में खेल रहा हूँ।
और इसमें थोड़ा सा लैग वगैरह ज़्यादा हो रहा है, आई मीन इसकी पिंग वगैरह बिल्कुल स्टेबल नहीं हो रही है। आप अगर खेलना चाहेंगे तो आपको कम से कम सौ प्लस पिंग पे खेलना पड़ेगा इस सर्वर में, इसलिए मुझे थोड़ी सी ज़्यादा दिक्कत हो रही है। बट यहाँ पे जो है रिसोर्सेज वगैरह बिल्कुल फुल है, इसलिए मैं इसमें किसी तरह खेल रहा हूँ, अदरवाइज़ मैं नहीं खेलता। तो रिसोर्सेज की वजह से मैं इसमें खेल रहा हूँ। तो फिलहाल के जैसा कि दिख रहा होगा आपको, और ये हमारा जो mammoth है जल्द ही नॉकआउट होने वाला है। आई I mean mean, कुछ ही सेकंड्स में अगले में नॉकआउट हो जाएगा ये हमारा। और इसका लेवल ज़्यादा होने की वजह से ये थोड़ा सा टाइम लगा रहा, अदरवाइज़ ये नॉकआउट हो गया होता। देखिए एकदम जीरो पे आ चुका है ऑलमोस्ट, एक आध हिट और ये नॉकआउट हो जाएगा फाइनली। और ये देखिए फाइनली जो है हमारा नॉकआउट हो चुका है। और ये गलती से हमें एक डंक और लग गई, जिसकी वजह से इसकी टेमिंग इफेक्टिव ड्रॉप हो चुकी है और साथ साथ थोड़ा सा लेवल भी ड्रॉप हो चुका है। तो यहाँ पे हम लोग इसे टेम करेंगे, बट इससे पहले थोड़ा सा यहाँ पे इसको क्लियर कर देते हैं। और इन दोनों को मैंने क्लियर कर दिया है। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हार्वेस्ट, आई मीन चार गुना हार्वेस्ट की वजह से काफ़ी ज़्यादा रिसोर्सेस हमें मिल जाते हैं ईजिली। तो इससे थोड़ा सा फ़ायदा हो जाता है हमारे लिए, यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा होगा। और टेमिंग का पॉइंट जो है वो कैजुअल है, तो यहाँ पे जो टेमिंग में कोई इफेक्टनेस नहीं होने वाली है। तो यहाँ पे फ़िलहाल के लिए मैं रॉक रोट यूज करने वाला हूँ, आई मीन देखने वाला हूँ रॉक रोट यूज करके कि ये एक बार में कितना परसेंट जाता है। तो यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा होगा मेरे पास रॉक रोट पड़े हैं। तो चलिए इसकी इन्वेंटरी में हम लोग रॉक रोट दे देते हैं, देखते हैं कितना परसेंट जाता है। तो यहाँ पे ये एक बार में जीरो पॉइंट थ्री परसेंट जा रहा है। आई मीन आप लोग सोच सकते हैं कि रॉक रोट से जब ये इतना कम जा रहा तो बैरीज मेजो बैरीज से कितना कम जाने वाला है। तो यहाँ पे फाइनली जो है मेरे पास मेजो बैरीज नहीं थे, तो मैं मेजो बैरीज कलेक्ट करके आया। आई I mean mean, जो मेरे ट्राइब के एडमिट्स हैं, आई मीन टेम क्या कहते हैं उसको, मेंबर्स हैं, उन्होंने मुझे थोड़ा सा मेजो बैरीज दिया। तो यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा होगा मैंने मेजो बेरीज इसकी इन्वेंट्री में दे दी है और साथ साथ मैं जल्दी इसको स्मूथ ब्लेम भी दे दूंगा। बट उससे पहले हम लोग देख लें कि एक बार में मेजो बेरी से कितना परसेंट जाता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लेने वाला है टाइम। तो यहाँ पे फ़िलहाल के लिए मैंने निकाल लिया रॉक रोट और ये एक बार में I mean zero point two percent जा रहा मेजो बेरी से। तो ये टोटल बहुत ज़्यादा टाइम लेने वाला, आई मीन अनलिमिटेड टाइम की बात करें तो उससे भी ज़्यादा तेज़ी टाइम लेने वाला है। तो फिलहाल के लिए मैं इसको करने वाला हूँ थोड़ा सा फास्ट, और साथ साथ हो सकता है कि लास्ट में मैं इसको थोड़ा सा टेमिंग के लिए अपने एडमिट्स वगैरह सॉरी एडमिन वगैरह की सहायता ले लूँ। बस मैं यहाँ पे आपको ये दिखाना चाहता था ये कितना ज़्यादा टाइम लेने वाला है, और करीब करीब साठ से सत्तर परसेंट तक मैं वेट करता रह गया इसको कि अब टीम होगा, अब टीम होगा। तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम ही लगने वाला है, क्योंकि यहाँ पे देखिए मैंने दस गुना स्मूथिंग ब्लेम भी दे दिया। अब देखिए मेजोबेरी से एक बार में कितना परसेंट जाता है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा है one point seven percent already है, और यहाँ पे देखिए वन पॉइंट सेवन से फोर पॉइंट सिक्स हुआ है। आई मीन टोटल ये हमारा थ्री परसेंट के आसपास बढ़ा है, टू पॉइंट सिक्स या सेवन के आसपास बढ़ा है हमारा। तो ये बहुत ज़्यादा स्लोली स्लोली बढ़ रहा है, आई मीन बहुत ज़्यादा टाइम ले रहा हमारा। तो फिलहाल के लिए कुछ सेकंड तक तो मैं ऐसे ही वेट करता हूँ, आई मीन पॉज कर करके इधर उधर करता हूँ, देखता रहता हूँ, बट ये ज़्यादा देर तक चलता नहीं है, मुझे बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ा था। यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा होगा।
काफ़ी ज़्यादा टाइम ले रहा है ये एक एक परसेंट का मामला आई मीन एक एक बार में सिर्फ और सिर्फ दो परसेंट के आसपास जा रहा, तो हमें टोटल पचास से साठ बार इसका वेट करना पड़ेगा, तब जाके ये हमारा डन होगा। फिर जब मैंने देखा कि काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है तो मैंने वीडियो वगैरह को पॉज कर दिया। मैंने कहा लास्ट में जब ये टीम हो जाएगा हमारा तब फिर उसके बाद हम लोग वापस आएंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा फास्ट कर दिया है और साथ साथ हमें वेट ज़्यादा करना था, इसलिए मैंने वीडियो को भी बहुत ज़्यादा पॉज कर दिया था बीच में। तो अब मैं हम लोग मिलते हैं जब वहाँ पे हमने जब पूरा इस आई मीन जो अब हमने पूरा ममंथ को टेम कर लिया था। यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा होगा ये सेवेंटी वन परसेंट तक हो चुका था हमारा और थोड़ी देर में ये पूरा फुल हो जाएगा, आई मीन सौ परसेंट टेम हो जाएगा हमारा। तो चलिए वेट कर लेते हैं जब तक कि हमारा सौ परसेंट टेम होता है, फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ इसके सैडल वगैरह के बारे में।
तो ऑलराइट गाइस, यहाँ पे हमारा ममंथ जो है अब टेम हो चुका है बिल्कुल। और यहाँ पे देखिए जैसा कि आपको दिख रहा होगा इसका लेवल थ्री तीन सौ अठारह हो चुका है और इसकी एचपी वगैरह भी ठीक ही ठाक है। और फिलहाल के लिए मैं आपको इसके सैडल के बारे में जल्दी बता दूंगा, बट यहाँ पे देखिए फ़िलहाल में मैंने इसका सैडल जो है क्राफ्ट करके रखा था। मैंने इसका सैडल इस बार पहले ही क्राफ्ट करके रखा था क्योंकि जो मटेरियल थी ज़्यादा रिक्वायरमेंट मांग रही थी और साथ साथ वेट भी ज़्यादा ले रहा था, इसलिए मुझे जल्दी इसको सैडल को क्राफ्ट करके रखना पड़ा था। और अब देखिए मैं इसके सैडल के बारे में बता देता हूँ। आई मीन इसका सैडल हमें कितने लेवल पे मिलेगा। इसका सैडल हमें मिलेगा लेवल थर्टी वन पे और इसको हम लोग स्मिथी से ही क्राफ्ट कर सकते हैं। और इसका सैडल क्राफ्ट करने के लिए हमें मेटल इग्नोट की ज़रूरत पड़ सकती है, आई मीन बहुत सारे मेटल इग्नोट की ज़रूरत पड़ेगी और साथ ही साथ हाइड और फाइबर की भी ज़रूरत पड़ सकती है। हो सकता है हमें वुड की थोड़ी बहुत ज़रूरत पड़े। फिलहाल के लिए ये तो प्लेटफॉर्म सैडल नहीं है इसका, बट यहाँ पे आप लोग देख सकते होंगे कि यहाँ पे ओनली वन राइडर के लिए सैडल है। तो और इसका कलर भी ठीक ही ठाक लग रहा है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि ऐसी आने वाली अपडेट्स आप बिल्कुल मिस न कर दें।